नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, लेक्चर राजस्थान से। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शिक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में, REET mains के बारे में, जिसके बारे में आज नोटिफिकेशन आया है। डिटेल विज्ञप्ति भी जल्दी आने वाली है। उसकी ये भी बता दी है कि परीक्षा की तिथि क्या होगी, जो कि मैंने यहाँ पर लिखी है। आपके पद वगैरह सारी डिटेल उस पन्ने को आपने छानबीन कर लिया है, मुझे पता है, उसके बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं करूँगा। हम बात करेंगे कि बचे हुए जो हमारे पास बहत्तर, चौहत्तर, पिचहत्तर जितने दिन हैं उसमें कैसे हम अपने टाइम को डिवाइड करते हुए और एक अच्छी रणनीति के साथ जाएं ताकि हमारा सिलेक्शन हो सके। पद वगैरह आपने देख लिए होंगे, एक बार हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि जैसे लेवल वन में टोटल इक्कीस हज़ार पद हैं, जिसमें सामान्य शिक्षा, विशेष शिक्षा के नॉन टीएसपी में ये है और टीएसपी में सामान्य और विशेष शिक्षा के ये पद हैं। लेवल टू की बात करें तो देखिए इंग्लिश में आप देखेंगे सबसे ज़्यादा पद है आपके पास। उसके बाद में दूसरे नंबर पर आपके मैथ साइंस के पद हैं, लेकिन इसमें दोनों सब्जेक्ट के आ जाते हैं साथ में। फिर उसके बाद में देखिए एसएसटी के और हिंदी के पदों की संख्या मैं मानता हूँ काफ़ी कम है और अभी आगे कुछ पद यदि बढ़ाए जाते हैं तो देखने वाली बात होगी कि किस में बढ़ेंगे। लेकिन एसएसटी के विद्यार्थियों के लिए पैंतीस सौ तिरानवे पद थोड़े कम इसलिए होते हैं कि एसएसटी में विद्यार्थियों की संख्या सबसे ज़्यादा होती है। लेकिन एसएसटी के विद्यार्थियों, एक बात आप ध्यान में रखना कि ये जो भर्ती है इसमें आपको देखिए हर कोई पूरी मेहनत करता है अपनी और पूरा ये प्रयास करता है कि मेरा सिलेक्शन हो जाए। ऐसा थोड़ी है कि इसमें नहीं हुआ तो अगले में करेंगे, एक बार में तो एक ही भर्ती के बारे में सोचा जाता है। देखिए रीट की भर्ती तो रोज रोज आती नहीं, आपको भी पता है पिछले कितने सालों से एक कंप्लीट होने में इतना समय लग रहा है और अभी भी पोस्ट निकाल निकाल के सारी लगा रहे हैं। अब आगे कितनी पोस्ट क्रिएट होंगी, कब होंगी, बहुत लंबी प्रक्रिया हो जाती है। बीच में कभी दो साल में, तीन साल में आए भी तो छोटी वैकेंसी आएगी। इसके अलावा एसएसटी में दिक्कत ये होती है कि सेकंड ग्रेड में जैसे अभी ये वाला एग्जाम हो गया, इसके बाद में सेकंड ग्रेड में जब भी वैकेंसीज आएंगी उसमें एसएसटी की पोस्ट सबसे कम आया करेंगे, मतलब औरों की एक चौथाई के करीब पोस्ट आया करेंगी। इसका कारण ये है कि ज़्यादातर स्कूल सीनियर सेकेंडरी बना दिए गए हैं। सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में राजनीति विज्ञान, इतिहास, भूगोल में से दो विषय होते ही होते हैं लगभग जगह आप देखते हैं, तो उसके कारण सेकंड ग्रेड की एसएसटी की पोस्ट खत्म की जा रही है। सभी स्कूलों में ऐसी स्थितियां हैं। तो सेकंड ग्रेड की एसएसटी की पोस्ट तो ये मान लीजिए कि धीरे धीरे लुप्त प्राय होने की ओर है। हालांकि 3rd ग्रेड में एसएसटी की पोस्ट चलती रहेंगी, लेकिन 3rd ग्रेड की वैकेंसी लेट आती है, बहुत मतलब ज़्यादा समय लगता है। तो आप कोशिश करना कि आपको इसमें से अपनी जगह निकालनी है इस बार की, या तो सेकंड ग्रेड तो अभी हो ही गई और मतलब दिन ही कितने बचे हैं अभी, और ये 3rd ग्रेड मतलब एसएसटी के विद्यार्थियों को नहीं, या तो ये ऑप्शन है नहीं फिर 1st ग्रेड का ऑप्शन है, अगली 1st ग्रेड का, ये मान के चलिए सेकंड ग्रेड में आपको मौके बहुत ही कम मिलेंगे। तो ये सीटें जितनी भी हैं, हमें इस पर ज़्यादा नहीं सोचना कि भी उसका कंपटीशन कम है, अंग्रेजी का कम है, विशेष शिक्षा कम है, कि पीटीआई में हो जाते हैं, इसको मत सोचो। जो आपके पास सब्जेक्ट है उसकी तैयारी करो, कर ही रहे हो तैयारी। अब देखिए ये पदों की संख्या है, अंग्रेजी के ठीक है पद, हर बार अच्छे आते हैं, और हिंदी के बहुत कम पद हैं मैं मानता हूँ, और संस्कृत के ठीक हैं इतने, बाकी तो ठीक है, लेकिन हिंदी और एसएसटी के विद्यार्थियों के लिए काफ़ी कम पद यहाँ पर है। इसका कारण जैसे कि मैंने बताया एसएसटी का आपको पदों की संख्या कम ही रहती है, क्योंकि इतने विद्यार्थियों की संख्या ज़्यादा है, उसके कारण ये पद कम लग रहे हैं। वैसे तो कम नहीं है, हिंदी की कम है। अब हिंदी की पोस्ट, क्योंकि हिंदी के काफ़ी सारे विद्यार्थी होते हैं, एसएसटी की बात करें तो सबसे ज़्यादा विद्यार्थी हिंदी के होते हैं।
लेकिन जैसा भी है, अब इसके बारे में हम और कुछ चर्चा नहीं करेंगे। पदों का विवरण यहाँ पर आपके पास है, आगे कुछ बढ़ेंगे तो आपके पास न्यू न्यूज़ आ जाएगी। नॉन टीएसपी, टीएसपी के ये पद आपके पास दिए गए हैं। अब हम बात करते हैं कि हम किस तरीके से अपने आ, पेपर को मैनेज करें। जैसा कि आपको पता है, ये कोई बताने वाली बात नहीं है कि आपका डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे और दो दो अंक के हैं तो तीन सौ अंक का आपका पेपर हो गया। इसमें आपके एक तिहाई नेगेटिव मार्किंग रहती है। अब ये जो डेढ़ सौ प्रश्न है, इनके लिए किस प्रकार से हम तैयारी करते जाएं। मान लीजिए हम इनको तीन भागों में बांट लें तो पहले भाग में जैसे आपके राजस्थान का इतिहास, संस्कृति, इतिहास और संस्कृति है, भूगोल है, इतिहास, संस्कृति, इसके अलावा भूगोल है, और इसी में मान लेते हैं हम हमारा जो आपकी राजस्थानी भाषा है उससे संबंधित। तो ये आपका पहला पार्ट है, जैसा कि आपको पता भी है। हम अपनी सुविधा के अनुसार इनको बांट रहे हैं, हालांकि दिया यही गया है, इसमें आपके 40 प्रश्नों का ये मैटर है। दूसरे नंबर पर जो कि आपका सबसे बड़ा पार्ट है, दूसरे नंबर पर आपका सब्जेक्ट, आपका जो भी विषय है उसके अनुरूप, और इसके आपके 60 क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन हो गए। अब बचे गए जो 50 क्वेश्चन हैं उसका काफ़ी लंबा चौड़ा विवरण है, और उस विवरण को जैसे कि मैं यदि याद कर पा रहा हूं तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं उसमें। एक तो राजस्थान का आपका सामान्य ज्ञान, हालांकि ये कोई बताने वाली बात नहीं है, सभी आपके पास उपलब्ध है, आपको रटा हुआ पड़ा है। मैं तो पता नहीं एक दो चीज़ भूल जाऊंगा, लेकिन आप नहीं भूलेंगे। राजस्थान का सामान्य ज्ञान है, इसके अलावा आपका आरटीई है, और इसी के साथ आपका शैक्षिक परिदृश्य है, राइट टू एजुकेशन निःशुल्क भी आप इसमें जोड़ के 2009-11 वाला दोनों है, शैक्षिक परिदृश्य हो गया इसमें आपका। इसके अलावा आपका राजस्थान का जो करंट अफेयर्स है ये इसके अंदर शामिल हो गया। ये आपके वैसे विज्ञप्ति के अनुसार तो ये अलग मैटर दे रखा है और लास्ट में अलग दे रखा है, इसी में मैं शामिल करते हुए आपका कर लेता हूँ शैक्षिक मनोविज्ञान, शैक्षिक मनोविज्ञान, इसके अलावा आपकी है शिक्षण विधियां, और एक आपका सूचना तकनीकी, सूचना तकनीकी। ये सारे ही मिलाकर आपके 50 प्रश्न बनते हैं। अलग अलग आपको पता ही है कि जैसे शैक्षिक मनोविज्ञान के आपके 10 क्वेश्चन है, शिक्षण विधियों के आपके 10 क्वेश्चन है, आईटी के आपके 5 क्वेश्चन है, और ऊपर वाले के 25 क्वेश्चन है, तो 25 और 25 ये 50 क्वेश्चन हो जाते हैं। तो इस प्रकार से तो आप देखेंगे तो एक में 40 क्वेश्चन, एक में 50 क्वेश्चन, एक में 60 क्वेश्चन, टोटल क्वेश्चन आपके हो गए 150। इन 50 प्रश्नों के लिए देखिए पहला पार्ट आपको नाम थोड़े से लग रहे हैं कि राजस्थान का इतिहास, संस्कृति, भूगोल, राजस्थानी भाषा, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा जोर आता है क्योंकि इसका सिलेबस यदि हम देखने लग जाएं और जिस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं उनकी वैरायटी यदि हम देखने लग जाएं तो काफ़ी ज़्यादा जोर आता है इस पार्ट के बारे में। लेकिन ज़्यादातर विद्यार्थी ये पार्ट बार बार पढ़ते रहते हैं विभिन्न परीक्षाओं के लिए, तो इसलिए राजस्थान के विद्यार्थियों को कोई विशेष इसमें ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं लगती, कि इतना टफ नहीं लगता क्योंकि बार बार रिवाइज करते रहते हैं। भूगोल में फिर भी थोड़ी सी जटिलता रहती है, लेकिन फिर भी आप इसको पढ़ सकते हैं। अब इसमें यदि हम समय की बात करें, ज़्यादातर विद्यार्थियों का ये प्रश्न रहता है कि सर समय कितना कितना दें, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर। आपका राजस्थान का इतिहास, संस्कृति, भूगोल बहुत अच्छा है तो आपको इसको ज़्यादा समय देने की नहीं आवश्यकता है। साथ ही आपका सब्जेक्ट ज़्यादा अच्छा है तो आप राजस्थान वाले पार्ट पर फोकस करो। ये देखिए थोड़ा सा बिखरा हुआ मैटर है, इसमें अलग अलग प्रश्न है। अब शैक्षणिक मनोविज्ञान के दस ही प्रश्न है, लेकिन उसका मैटर देखने लग जाते हैं तो ज़्यादा हो जाता है। ऐसे ही शैक्षिक परिदृश्य का भी ज़्यादा हो जाता है, तो इसके कारण इसमें थोड़ा सा आपको समय ज़्यादा लगेगा। तो आपके अपने दिन में यदि सामान्य तौर पर हम बात करें तो इसको आप चार घंटे तीन घंटे के करीब आप इसको जरूर पढ़ा कीजिए, तीन से चार घंटे। इसके अलावा आप अपना सब्जेक्ट है वो भी कम से कम आप चार घंटे जरूर पढ़ें। ये आदि आपका पहला ज़्यादा पढ़ा हुआ है तो आप हो सकता है आपका तीन घंटे में भी काम चल जाएगा। तो ये आपके मिनिमम आप मान सकते हैं दस से ग्यारह घंटे। आप कई विद्यार्थी कह सकते हैं कि दस ग्यारह घंटे ज़्यादा है। कई जगह मैं सुनता हूँ कि सात से आठ घंटे। देखो, एक तो होता है कई विद्यार्थियों को एक बार पढ़ने से भी याद हो जाता है, मैंने देखे हैं ऐसे विद्यार्थी एक दो बार पढ़ने से उनके दिमाग में छपने लगती हैं चीज़ें। कई होते हैं मेरे जैसे एवरेज विद्यार्थी, उनको पाँच चार बार पढ़े बिना मतलब उनका दिमाग काम करता ही नहीं। मेरा खुद का नहीं करता, देखो मैं तो खुद कभी लिख के करता, कभी बोल के करता, कभी सुन के करता, ऐसे ही मैं तो चार पांच बार करके अपना मतलब निकालता था काम। तो ये उसमें आपको देखिए बात करते, देखो चौबीस घंटे का आपका दिन है। अब क्या मैं आपको बच्चों की तरह डिवाइड करके बताऊं, आप छः घंटे सो गए मान लीजिए। अब कई मतलब कहेंगे कि मतलब बहुत ज़्यादा सात सो लेना, और तो क्या करोगे इससे ज़्यादा, वैसे छः से ज़्यादा की नहीं होती ज़रूरत, मैं तो अब भी नहीं सोता छः घंटे। अभी आप एक घंटे में आपका मान लीजिए खाना पीना जो भी है वो आप कर लेते होंगे, एक घंटा आपका अन्य कामों के लिए नहाना धोना इस प्रकार के काम हो गए, तो ये आपके टोटल हो गए आठ घंटे। इसके बाद भी बचते हैं आपके पास सोलह घंटे। सोलह घंटे इसमें से भी आप, चलो मैं आपका मान लेता हूं कि एक दो तीन घंटे तक आप मतलब एक घंटे का कोई आप बीच बीच में ब्रेक ले लेते हैं, एक घंटे आप हो सकता है कि कहीं बैठ जाते होंगे और भी आपकी बात है, फिर भी आप मतलब बाकी के यदि मान लीजिए इसमें से आप कहेंगे कि सर इसमें भी एक बढ़ा दिया मैंने घंटा, इसमें भी आप कहें कि सर एक्स्ट्रा लग जाता है, चाय वाय ज़्यादा पी लेते हैं, वैसे पी लिया अगर कोई दिक्कत नहीं है। मान लो कि इसमें आपने तीस मिनट और बढ़ा दी और इसमें भी मान लो आपने एक घंटा और बढ़ा दिया, फिर भी ये छः और दो आठ नौ दस साढ़े दस घंटे हुए, उसके बाद में भी साढ़े तेरह घंटे बच जाते हैं।
तो आप कोई पापड़ थोड़ी बेलने हैं, आपको पढ़ाई करो तो उसमें कोई जरूरी थोड़ी है। आपने किसको बताया, किसने बताया आपको कि सिर्फ दस ही घंटे पढ़ना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहिए। किसी का हो गया होगा पाँच घंटे पढ़ने से, आपका नहीं हो रहा है, आप ज़्यादा पढ़ो। आपका सिलेबस कवर नहीं हो रहा है, आपको बार बार पढ़ने से ही याद होता है तो बार बार पढ़ो उसको, उसके लिए टाइम चाहिए बार बार पढ़ने के लिए। इतनी सारी चीज़ें हैं, उनको मैनेज करने के लिए समय चाहिए। तो कोई दस घंटे का बैरियर थोड़ी ही है, बारह तेरह घंटे पढ़ो, कहाँ दिक्कत आ रही है। देखिए बारह तेरह घंटे से पढ़ने से कोई विद्यार्थी कहता इतना भी जरूरत नहीं है। देखो कोई बीमार नहीं पड़ता ऐसे बारह तेरह घंटे पढ़ने से। आराम से घर में बैठे हो, जहाँ भी बैठे हो, कोचिंग में बैठे हो, आप दस बारह तेरह घंटे तक आराम से जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक्सपीरियंस है, बहुत सारे विद्यार्थियों को देखता हूँ, मेरे साथ वालों को मैंने भी देखा है, बारह तेरह घंटे यदि आपको दो चार महीने पढ़ना हो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। बारह महीने कोई नहीं पढ़ सकता, लेकिन दो तीन महीने की बात हो तो तेरह घंटे पढ़ा जा सकता है। आपकी हिम्मत है तो पढ़ो, नहीं पढ़ सकते तो कम पढ़ लो भाई, आपका कम पढ़ने से काम चल जाता होगा तो पढ़ो। हालांकि टाइम मैनेज नहीं हो पाता वो अलग बात है भाई, किसी को घर के काम करने पड़ते हैं और है कहीं खेत वगैरह में थोड़ा बहुत सहयोग करना पड़ जाए, हालांकि मत करना, एक बार थोड़ा सा ज़्यादा लगा लेना मजदूर वजदूर जैसा भी मिले, लेकिन कोशिश करो कि आप, मेरा कहने का मतलब ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा समय देने की कोशिश करो। यदि आप ये सोचते हो कि मेरे आज के दस घंटे हो गए और फिर आप ऐसे ही बैठे हो मुंह उठा के, तो उसका क्या मतलब बनता है, उसका तो कोई मतलब नहीं है। तो आप, मेरा कहने का मतलब है जितना समय मिले उसका सदुपयोग करो और पढ़ो पूरा। तो ये आपके तीन पार्ट हो गए। अब बात करते हैं किताबों की। किताबें मैं ये मानता हूं कि 2nd ग्रेड की तैयारी गंभीर रूप से करने वाले विद्यार्थियों के अलावा जो सिर्फ शिक्षक भर्ती में लगे हुए थे उन्होंने अपनी किताबें ले रखी हैं, नहीं ले रखी हैं तो ले लेना। राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति 2nd ग्रेड के विद्यार्थी हैं वो नई किताबें ले सकते हैं और हैं, तो इसके लिए किताबें मैं आपको सब किताबों के रिव्यू कर चुका हूं, आप देख भी चुके हैं। नई कोई किताब ले और मैं उसको ये कहूँ कि आप बड़ी सारी कोई गाइड ले आओ, आपको पता है बड़ी गाइड कौन सी आती है, उसका बिल्कुल भी मतलब नहीं बनता, फिर आप शॉर्ट में पढ़ो। अब इसके अलावा आपकी ये जो राजस्थान का इतिहास, भूगोल, कला, संस्कृति की सबके पास है किताबें, 2nd ग्रेड के वालों के पास भी हैं, 3rd ग्रेड वालों के पास है, सबने ले रखी है। राजस्थानी भाषा वगैरह इसके लिए किताबें गाइड्स अलग से आई हुई हैं, अलग अलग शॉर्ट में भी बहुत सारे पब्लिकेशन ने निकाल रखी हैं। आपका सब्जेक्ट है, अब इसमें देखो मैं सीधी बात करने में विश्वास रखता हूँ, कोई गोलमाल नहीं। देखो मेरा कोई यहाँ पर कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट नहीं है बड़ा कि मैं अपनी बात बहुत संवार के बोलूँ, मैं सीधा विद्यार्थियों से वन टू वन की तरह बात करता हूँ कि जैसे आप मेरे घर परिवार के सदस्य हैं। एनसीईआरटी की किताबें आपको निश्चित रूप से पढ़नी चाहिए। ये कोई नहीं बता सकता आपको अभी से कि जैसे आपकी रीट की जो क्वालिफाइंग एग्जाम हुई थी वैसे आपका सब्जेक्ट पूरा ही एनसीईआरटी से बनेगा कि नहीं बनेगा, इसको कोई नहीं कह सकता। तो आप इसको भी पढ़िए और एक्स्ट्रा भी पढ़िए, मेरा तो यही मानना है। बाकी मैं आपको कहीं से यदि इन्फॉर्मेशन मिलती है कि भी सिर्फ एनसीईआरटी से आएगा तो आप उसके साथ जाना, मेरे पास तो कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन है नहीं, तो मैं तो यही कहता हूँ कि एनसीईआरटी जरूर पढ़िए, लेकिन आप एक्स्ट्रा मैटर भी जितना संभव हो सके उतना पढ़िए। एसएसटी के विद्यार्थियों के लिए इसके विषय में मैं समय समय पर बताता भी रहता हूँ, एनसीईआरटी के अर्थशास्त्र के इतिहास के नोट्स भी दिए हैं, टेस्ट भी चल रहे हैं, वो अलग बात है, उसका कोई मतलब नहीं है। आप अपनी किताबों से संतुष्ट हो तो न मेरे टेस्ट की जरूरत है, न ही किसी और के टेस्ट की जरूरत है, न किसी और के नोट्स की जरूरत है, आप पढ़ते रहो, आपको डिस्टर्ब होने की आवश्यकता नहीं है। राजस्थान का सामान्य ज्ञान और ये जो राजस्थानी भाषा वगैरह है इनके लिए अलग अलग पब्लिकेशन की बहुत सारी मैंने रिव्यू में बता चुका हूँ। मैं आज इस वीडियो में अलग अलग पब्लिकेशंस का नाम नहीं लेना चाहता। हालांकि इनकी इन पार्ट्स की शॉर्ट्स में भी बुक आती हैं, बिल्कुल छोटी छोटी शॉर्ट में आती हैं बुक, और इसके अलावा डिटेल जो पूरी की पूरी गाइड आती है वो भी आती हैं, जिसके साथ भी आप जाना चाहें। आपको नहीं दिक्कत आ रही है कि किताब को कोई एक आधी किताब का चयन नहीं किया है तो आप पूछ लेना कमेंट वगैरह में। फिर उसके बाद में करंट अफेयर, ये मैं हो सकता है भी आपने इससे संबंधित किताब आपके पास नहीं हो क्योंकि ये चेंज वगैरह होता रहता है, तो विभिन्न पब्लिकेशंस की किताब जैसे 2nd ग्रेड के लिए आई हुई है वो यदि आपके पास है तो पढ़ लो, नहीं नई भी निकालेंगे, मौका होता है सबके पास। और थोड़ा सा मैं एक लास्ट में और भी बात बताऊंगा आपको। तो करंट अफेयर के लिए मैं करंट अफेयर पढ़ा रहा था, उसके साथ भी आप जा सकते हैं, और यदि आप किताब से पढ़ते हैं बहुत अच्छी बात है, आपको कोई आवश्यकता नहीं है। तो आप मैं बता देखो अब जब मैं करवा रहा हूँ तो मुँह से निकल जाता है, मेरे को नहीं करना चाहिए ऐसे। मैं आज आपको गाइडेंस दे रहा हूँ तो मेरा मैं क्या चला रहा हूँ वो नहीं बताऊंगा मैं आज। फिर उसके बाद में शैक्षिक मनोविज्ञान, इसके लिए देखिए बहुत ज़्यादा बड़ी किताब मत पढ़िए क्योंकि 10 ही प्रश्न आपके आने हैं, तो इसके लिए आप अब इतना हाथ मत फैलाइए, आप इस पर सब्जेक्ट पे ध्यान दीजिए। यहाँ ये जो है ना आपका सबसे ज़्यादा स्कोर बनेगा इसके अंदर आपका, और बहुत ज़्यादा मैटर नहीं भी है किसी भी सब्जेक्ट में आप बात करेंगे, मतलब इसमें सब्जेक्ट का मैटर ऐसा है कि उसमें प्रश्नों की इतनी अधिक वैरायटी नहीं होती कि आप मतलब आपके प्रश्न ज़्यादा गलत होंगे, मतलब इसमें सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी लाई जा सकती है यदि आपका सब्जेक्ट अच्छा है तो। तो इसमें आप बहुत नंबर कवर कर सकते हैं आप इसके अंदर, ध्यान रखना है इसका, इसके लिए अच्छी किताब पढ़ो आप। फिर ये जो शैक्षिक मनोविज्ञान है, शिक्षण विद्या है, इनके लिए बहुत मतलब बड़े बड़े ग्रंथ मत पढ़ो, लिमिटेड पढ़ो। याद रखो ये शिक्षक भर्ती परीक्षा है तृतीय श्रेणी अध्यापक लेवल 1 और 2 के लिए, आप असिस्टेंट प्रोफेसर की तरह मत पढ़ो इसमें। फिर उसके बाद में आईटी के लिए भी आप सामान्य जो प्रश्न है वही पढ़ो, ऐसा नहीं है कि आईटी के लिए भी आप मतलब 150 पन्ने पढ़ के जा रहे हैं 5 प्रश्न के लिए, बिल्कुल गलत बात है। शॉर्ट में पढ़ो, मेरा कहने का मतलब ये है समय नहीं है अभी इतना, आप बिल्कुल शॉर्ट में पढ़ो और कोशिश करो, सिलेबस आपने कवर कर लिया है तो 3-4 रिवीजन और मारो उसके, जैसे भी 20 दिन में करो, फिर 15 में करो, फिर 10 में निपटाओ उसको, शॉर्ट नोट्स हैं तो उसको बार बार पढ़ो, वन लाइनर वगैरह है तो उसको बार बार पढ़ो, तो इस प्रकार के काम आप करो। तो ये सारा मैटर आपका यदि आप डेली ज़्यादा से ज़्यादा समय देंगे तो जल्दी कवर अप होगा, और जल्दी कवर अप होगा तो आप में कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा। देखिए शुरू में जब शुरू करते हैं तो ऐसा लगता है कि ये कवर कैसे होगा, ये कवर कैसे होगा, लेकिन एक बार चीज़ें मैनेज होने लग जाती है ना तो फिर उसके बाद में ज़्यादा समय नहीं लगता। जैसे आपने शैक्षिक परिदृश्य पढ़ा, पहले आप सोच रहे हैं ओहो इसमें तो ये भी है, इसमें तो ये भी है, इसमें तो ये लेटेस्ट योजना ये भी है, क्या क्या पढ़ें। लेकिन एक बार यदि आपने शैक्षिक परिदृश्य एक दो बार ठीक से पढ़ लिया ना, तो उसके बाद में जब आप रिविजन करते हो तो शैक्षिक परिदृश्य का रिविजन एक दिन में हो जाता है, समय नहीं लगता उसमें, दिन ही नहीं लगता पूरा, यदि आपने अच्छे से पढ़ा है, क्योंकि पूरी डिटेल बार बार पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती। एक बार मुद्दे को समझा, फिर मेन मेन फैक्ट है वो याद किए। बात टेस्ट सीरीज वगैरह की मैं रोज ही बता दे, बताता रहता हूँ। टेस्ट वगैरह सैंपल टेस्ट यदि आप कहीं पर भी देना चाहें, किसी भी, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा कहाँ देना आपको, कहीं पर भी आप देना चाहें तो पूरे मैटर का यदि आपको टेस्ट मिलता है तो 2-5 टेस्ट दे देना। ऐसा नहीं है कि दिन में आप बहुत सारा समय अपना टेस्ट में ही खराब कर रहे हैं, उसमें आप खराब मत करना, ठीक है।
वो जो पूरे आप टेस्ट देते हैं ना, उसमें बस एक बार आपका थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो जाए कि भी किस प्रकार के टोटल क्वेश्चन कितने समय में मेरे हो रहे हैं, वो दो चार पाँच दे के देख लेना। ऐसा नहीं है कि आप दिए ही जा रहे हो, दिए ही जा रहे हो, उसका कोई मतलब नहीं है। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आप यदि आपका जो सिलेबस है उसका दो पाँच दिन एक्स्ट्रा में एक रिवीजन और मारते हो तो उसका ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो उस पर आप रिवीजन पे फोकस कीजिए। आपने एक बार सिलेबस कवर कर लिया है तो आप वगैरह टेस्ट वगैरह दे सकते हैं। एनसीईआरटी की किताबों के तो देखिए, जैसे मैं एसएसटी का मैं ज़्यादा, क्योंकि मैं खुद पढ़ाता हूँ तो इसलिए पता चलता रहता है। एसएसटी की आज मैं ये कहूँ कि आप बाजार से एनसीईआरटी की किताब लेकर आओ तो आपसे नहीं पार पड़ेगी, मैं सीधी बात है, क्योंकि कितना वास्ट है। तो आप उसके लिए कोई जैसे कि राठ पब्लिकेशन की किताब आई हुई है अलग से, या नाथ वाले भी एसएसटी में अब जो आपके एनसीईआरटी ठीक शामिल कर लेते हैं, पेनोरमा वाले भी ठीक शामिल कर लेते हैं, तो उस प्रकार की किताबों से आप मैनेज कर सकते हैं। या कहीं पर आपको किसी के नोट्स बनाए हुए मिल जाएं उनसे आप मैनेज कर सकते हैं, तो उससे आपको थोड़ा सा ज़्यादा बेनिफिट हो जाएगा। अर्थशास्त्र में अभी आपको यूट्यूब पे करवाऊंगा, उसका कोई चार्ज नहीं है। एसएसटी वाले विद्यार्थियों को अर्थशास्त्र मैंने दो वीडियो बना दिए थे, आठ और बना देंगे, दस हो जाएंगे, दस वीडियो में आपकी अर्थशास्त्र कंप्लीट हो जाएगी एनसीईआरटी और आरबीएससी मिला के। उसके अलावा आप एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हैं, आपकी मर्जी है। फिर मैं कोशिश करूंगा कि इतिहास भी मैं यूट्यूब पे पढ़ा दूं, कोशिश करेंगे भाई, ज़्यादा आपसे कोई चार्ज वाला सिस्टम कम से कम रखने का प्रयास करेंगे भाई, ज़्यादा जो भी हो सके यूट्यूब पे करवा दें, मेरी भी कोशिश यही रहेगी। तो ये आपका जितना भी समय आपके पास बचा है, लगभग हम माने तो बहत्तर से चौहत्तर दिन आपके पास बचे हैं, इन दिनों के अंदर आप अपना शेड्यूल बनाकर और कोशिश ये कीजिए कि आप मैटर बढ़ाने की बजाय दो तीन चार जितने भी आपके रिवीजन हो सकें वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे। क्वेश्चन बैंक साथ साथ लगाते जाएं टॉपिक्स के साथ, आपको जो भी राजस्थान के हों, इतिहास भूगोल के हों, चाहे आपके सब्जेक्ट के हों, वो साथ साथ लगाते जाएं। लेकिन बहुत ज़्यादा इधर से मॉडल पेपर, उधर से टेस्ट सीरीज, ये वो मत कीजिए। किताबों पर ध्यान लगाइए, रिपीटेशन कीजिए उनका, बार बार रिवाइज कीजिए। यही है एक अच्छी रणनीति। बाकी खुद की अलग से भी रणनीति हो सकती है, मैं ही कहूँ वही सही है ये भी कोई ज़रूरी नहीं है। और अंत में वही, यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट जरूर कर देना। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। बार बार मैं डिस्टर्ब नहीं करूंगा आपको कि आपको क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए, फिर यही पता चलेगा क्या पढ़ना चाहिए नहीं पढ़ना चाहिए, पढ़ तो आप पाओगे नहीं। तो इस प्रकार की वीडियो चाहे मैं बनाऊँ कोई और बनाऊँ, ज़्यादा मत देखा करो और किताबों पर रहो। फ़ोन अपना अलग ही छोड़ दो, फ़ोन बहुत बेकार चीज़ है यदि आप उसका सही उपयोग नहीं करते हो तो। उपयोग ही नहीं क्यों करना है। कोई क्लासेस वगैरह थोड़ी बहुत देख रहे हो तो वो देख लो, नहीं तो उसको बंद ही कर दिया, फ्लाइट मोड पे रखा करो उसको, है ना। यही तो एक बार को, कोई मैसेज आ रहा है, कोई नोटिफिकेशन आ रहा है, फिर देख रहे हो, फिर मतलब वो आधा घंटा निकल रहा है, उसको मत, उसको छोड़ दो। और एक दूसरी बात और है, वो ध्यान बहुत भंग करता है। यदि आप मोबाइल के साथ दिन में दो घंटा भी बिता देते हैं तो आपका दिन में चार घंटा वो खराब करता है, क्योंकि आपकी एकाग्रता नहीं बन पाती, आपके मन में कहीं ना कहीं कोई रील चल जाती है। तो उस चीज़ों के पास मतलब मोबाइल से जितनी ज़्यादा दूरी हो सके, मोबाइल से, रिश्तेदारों से, और से सबसे कट जाओ आप दुनिया से। अपने घर परिवार में दो पाँच दस मिनट जहाँ भी आपके माता पिता, दादा दादी, भाई बहन से बात करते हो, वो तो चलती नॉर्मल स्कूल में नहीं, सॉरी घर में स्कूल की बात आ गई, घर में चलती रहती है वो अलग बात है। लेकिन बाकी ये कोई रिश्तेदारियाँ निभाना, इधर जाना, बाकी पंद्रह जनवरी से फिर शादियों का सीजन शुरू हो जाएगा, तो आपकी मौसी की लड़की की शादी है तो उसको करने दो, समय मिलता है तो नज़दीक है तो जाए आओ एक दिन, आधे दिन, बाकी ये थोड़ी है कि आप 5 दिन जाके बैठ गए। इस प्रकार के काम, मेरे कहने का मतलब ये है कि समय बहुत कीमती है, इसको आप वेस्ट मत करना। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लो, लाइक कमेंट आपको करना ही है। धन्यवाद।